Sunny Deol, जिनका जन्म 19 अक्टूबर 1956 को Sahnewal, Punjab में अजय सिंह देओल के रूप में हुआ, एक प्रमुख भारतीय अभिनेता, निर्माता और राजनीतिज्ञ हैं। वह एक प्रसिद्ध बॉलीवुड परिवार से हैं और महान अभिनेता Dharmendra और उनकी पहली पत्नी Prakash Kaur के सबसे बड़े बेटे हैं। अपनी पारिवारिक पृष्ठभूमि के बावजूद Sunny Deol को फिल्म उद्योग में अपना स्थान बनाना पड़ा और उनका सफर संघर्षों, जीत और व्यक्तिगत विकास से भरा रहा है। Sunny Deol बॉलीवुड केंद्रित घराने में पले बढ़े। sunny के जन्म के समय तक उनके पिता Dharmendra पहले से ही एक स्थापित अभिनेता थे। उनका एक छोटा भाई बॉबी देओल है, जो एक सफल अभिनेता बन गया और Dharmendra की अभिनेत्री हेमा मालिनी से दूसरी शादी से दो सौतेली बहनें ईशा देओल और अहाना देओल हैं। बॉलीवुड परिवार में पैदा होने के बावजूद sunny का पालन पोषण काफी कम और साधारण तरीके से हुआ। उन्होंने मुंबई में पढ़ाई की और बाद में बर्मिंघम के ओल्ड वर्ल्ड थिएटर में अभिनय का अध्ययन करने के लिए इंग्लैंड चले गए। Sunny Deol ने उन्नीस सौ तिरासी में फिल्म बेताब से बॉलीवुड में डेब्यू किया था, जो एक रोमांटिक एक्शन फिल्म थी और बॉक्स ऑफिस पर हिट रही थी। उनके अभिनय को खूब सराहा गया और इस फिल्म ने उन्हें इंडस्ट्री में एक होनहार नवागंतुक के रूप में स्थापित किया। हालांकि उनकी शुरुआती सफलता ने आगे की राह आसान नहीं होने दी। Sunny Deol का स्टारडम हासिल करना चुनौतियों से भरा था। हालांकि बेताब सफल रही, लेकिन उनकी कई शुरुआती फिल्में बॉक्स ऑफिस पर संघर्ष करती रहीं। 1980 के दशक में बॉलीवुड में अमिताभ बच्चन जैसे अभिनेताओं का दबदबा था और नए लोगों के लिए आगे बढ़ना मुश्किल था। इसके बावजूद sunny ने डटे रहे और एक एक्शन हीरो के रूप में अपनी जगह बनाने पर ध्यान केंद्रित किया। अर्जुन जैसी फिल्मों से उनके करियर में अहम मोड़ आया, जिसमें उन्होंने सिस्टम के खिलाफ लड़ने वाले एक युवा की भूमिका निभाई और डकैत। उनके दमदार अभिनय और एक्शन सीक्वेंस उनकी पहचान बन गए। उन्होंने खास तौर पर उत्तर भारत में एक मजबूत प्रशंसक वर्ग बनाया, जहां उनकी आम आदमी वाली छवि दर्शकों के दिलों में बस गई। Sunny Deol के करियर ने 1990 में राजकुमार संतोषी द्वारा निर्देशित फिल्म घायल से एक बड़ी छलांग लगाई। यह फिल्म एक ब्लॉकबस्टर थी और इसने उन्हें कई पुरस्कार दिलाए, जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार शामिल हैं। भ्रष्ट व्यवस्था से बदला लेने की चाहत रखने वाले एक निर्दोष व्यक्ति की उनकी भूमिका की बहुत प्रशंसा हुई। घायल के बाद sunny एक्शन फिल्मों का पर्याय बन गए।
1990 के दशक की उनकी कुछ सबसे उल्लेखनीय कृतियों में शामिल हैं घातक, जिद्दी, बॉर्डर, जो एक बड़ी सफलता थी और उस समय की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। उनकी 2001 की फिल्म गदर, एक प्रेम कथा, भारत के विभाजन के दौरान सेट एक ऐतिहासिक रोमांस, बॉलीवुड के इतिहास की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर में से एक बन गई। मुस्लिम लड़की से प्यार करने वाले ट्रक ड्राइवर तारा सिंह की भूमिका ने उन्हें बॉलीवुड के शीर्ष एक्शन सितारों में से एक के रूप में स्थापित किया। Sunny Deol एक निजी व्यक्ति के रूप में जाने जाते हैं। उन्होंने पूजा देओल से शादी की, जो लो प्रोफाइल रहती हैं और मीडिया से दूर रहती हैं। उनके दो बेटे हैं, करण देओल और राजवीर देओल। करण ने 2019 में फिल्म पल पल दिल के पास से बॉलीवुड में अपनी शुरुआत की। बॉलीवुड आइकन के बेटे होने के बावजूद sunny ने कभी अपने पिता की प्रसिद्धि पर भरोसा नहीं किया और अपनी विरासत बनाने के लिए कड़ी मेहनत की। वह अपनी विनम्रता और जमीनी स्वभाव के लिए जाने जाते हैं, शायद ही कभी मीडिया का ध्यान आकर्षित करते हैं या उद्योग की राजनीति में शामिल होते हैं। 2019 में Sunny Deol भारतीय जनता पार्टी के सदस्य बनकर राजनीति में शामिल हो गए। उन्होंने पंजाब के गुरदासपुर निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा चुनाव लड़ा और एक महत्वपूर्ण अंतर से जीत हासिल की, जिससे उनके जीवन में एक नया अध्याय शुरू हुआ। एक राजनेता के रूप में भी sunny अपने फिल्मी करियर के लिए प्रतिबद्ध हैं और फिल्मों में दिखाई देते रहते हैं। हालांकि अभिनेता की फिल्मों में उपस्थिति छिटपुट हो गई है। Sunny Deol बॉलीवुड में एक प्रभावशाली व्यक्ति बने हुए हैं। उन्होंने अपने पिता द्वारा स्थापित विजयता फिल्म्स के बैनर तले फिल्मों का निर्देशन और निर्माण भी किया है। उनके निर्देशन की पहली फिल्म दिल लगी, जिसमें वे और उनके भाई बॉबी देओल थे, की सराहना की गई। हालांकि यह बहुत बड़ी सफलता नहीं थी। एक स्टार किड से बॉलीवुड के सबसे प्रतिष्ठित एक्शन हीरो में से एक बनने का Sunny Deol का सफर उनकी कड़ी मेहनत, समर्पण और दृढ़ता का प्रमाण है। कई करियर में मंदी का सामना करने के बावजूद उन्होंने बार बार वापसी की और एक वफादार प्रशंसक आधार अर्जित किया जो उनकी कच्ची तीव्रता और बड़ी स्क्रीन उपस्थिति के लिए उनकी प्रशंसा करता है। बॉलीवुड में उनका योगदान विशेष रूप से एक्शन शैली में अद्वितीय है। अपने पिता Dharmendra की छाया से बाहर निकलने और अपनी पहचान बनाने।